नमस्कार मित्रों, हुँँ पटेल कलियाई दोरर दस गुजराती प्रत्मपस्रामा आप्षवने आउकावुचुं। मित्रों, आजे आप्रेल गुजरातीना पाथ दस डांगोवनों और जेना लेखोंची महेंद्रसी पर्मार अने सहीत्य प्रतार छे निवन। मित्रों, महेंद्रसी पर्मार आपाथ पत्रसलीमा लुख्ये छे। आपाथ नी आएक आगोवी लाक्षा लेक्ता नाभी सप्राय। मित्रों, पत्रस्वरुपे लिखव जी नर्मला इनार अने डांगा ना जंगलोंमा फरिया। एनुँ वर्ण तेव आ पाथमा परे छे। मित्रों, आपरे पर प्राकृतिक संदर्य। आपनी नजर्थी जुता को भयें छे। पर एक लिखव, एक कवी, एक अलग द्रश्टे थी, एक अलग नजर्या थी जुआ, आपनी सम्मेजाने करस्तों मुखी देता होई, एक लिखव आ पाथमा आपने। तेंदा फंदर्या उमर्ण करे छे। तो इत्रों जुए, पाथमा आपरे नर्मदा नदितिना नमर्ण, आने डांग ना जंगल, अहलाद शंगल। तो जुए लिखव पाथ, ते पहला लिखवपनों तुख्म परिचरी मेरभू। महेंद्रशी पर्मार, तेमनों जन्म, 22,9,7 मा थयो छे। तेमनों पूरुनाम, महेंद्रशी तख्तशी पर्मार, तेमनों वतन, सुरेंद्र जिल्लानू कुकणा गाम छे। तेयो भाउनगर युनिवर्सितीना भाषा भवनमा अध्यक्ष तरीके कामगीरी करे छे। तेयो वार्ताकार, विवेचक अने दिगदर्शक तरीके जानीता छे। तेमनों गद्य आगवी भत पाड़े छे। तेमना प्रथम नामनों विवेचन ग्रंट, पोली टेकनिक नामे वार्ता संग्र, अने रखडूनों कागर नामे निबंद संग्र प्रगत थया छे। मित्रों हवे आपने आनिबंदनों तुकमा परिचै मेरविये। तो डांगवनों अने आनिबंद मित्रों रखडूनों कागर माठी लेवामा आवियो छे। पोते करेला नर्मदा किनारा अने डांगना जंगलोना प्रवासना संस्मरणोंने लेखक पत्र रूपे पोताना बापुजीने लखे छे। जेमा लेखकनों रखडू स्वबाव समवेडन सील रदई अने शौंदरिय द्रश्ती अनुबवाई छे। अहीं लेखकनों नर्मदा साथेनों शुक्ष्मना तो छे। तो साथे गुजरातना एक रणियामना प्रदेश डांगना प्राक्रूतीक शौंदरिय तथा त्यान लोकोनी विशेशिताओ पन आनिबंदमा अत्यंत लगवथी वर्णवाई छे। ए साथे लेखकनों सम्वेदन पण गुतातु जाई छे। आ आखी वात करवा माटे पत्र शैली पसंद करीने लेखके पोतानी अने भावकनी वच्चे अंगत सैटू रच्चियो छे। निबंदनों गद्य प्रवाही छता उंडान वाडू छे। गुजराती गड्डियनी एक जुदी तरेह एमाँ छे। तो हवे मित्रो विगत्वार पाथ नी समझोती मेरवीशू आपरे। ते पहला मित्रो एक वखत फरिध्यान मा राख जो। के आपाथ रखडूनों कागर मा थिलेवामा वियो छे। अगव अंकलेश्वर अन्या हवा गयो त्यार नो तमने लखवा धर्तो हतो। एपच्छी फरी एक वार जोई आवियो। लख्याव अगर नज चाले एवू थई गयो। मित्रो समझ्जो अहीं महेंद्र से पर्मार कहे छे पुताना बापुजी ने। समझ्जो मित्रो पत्र सैली मा लखे छे। इतले सव प्रथम तो त्यों पुताना बापुजी ने संब्धन करे छे। अने कहे छे के अगाव। इतले के पहेला हुँ अंकलेश्वर अने आहवा गयो। त्यार नो तमने पत्र लखवाईच तो हतो। पण ए पच्छी फरी वार एक वार जईयावियो। इतले पच्छी तो लख्या वगर न जरहवाय। एवो ठई गय। ए अनूभवोने पुनह एतले फरी सम्रुत करवानों एतले के याद करवानों प्रयत्न करूछू। इतले के प्रयाश करूछू, कोसिस करूछू। मित्रो लेखक कहे छे के हवे तो पत्र लख्याविना रहवाई एवोज न थी। माते ए अनूभवोने फरीठी याद करीने लखवानों प्रयत्न करूछू। अवे कहे छे लिखक लखे छे आगर अहवा जत्ता पहला त्राण दिवस अंकलेस्वर रोकायो। अंकलेस्वर मने प्रिय छे। मित्रो मजाक मा जेने गंदकेश्वर कहे छे। गंदकेश्वर इतले पुषकर गंद की। मित्रो समझ्यो। के आहवा जाई लिखक ते पहला त्राण दिवस ते ओक्या रोकाया हता अंकलेस्वर मने। अने अंकलेस्वर लिखकने खुबज गमे प्रिय अयमनू। एतले मित्रो मजाक माशू कहे गंदकेश्वर। कारण के कारखाना ओठी उबरातु एशियानू बीजा नंबरनू अध्योगिक मथक। मारू प्रिय स्थर छे। मित्रो समज्ज। अंकलेस्वर जे छे ते आखा एशिया खंडमा कारखाना ओठी उबरातू बीजा नंबरनू अध्योगिक मथक छे। अने तेले खकनू प्रिय स्थर छे। अगर लखे छे। हो वैचित्रयम इतले के विचित्रता एनी दूरगंद इतले के खराब वास तो एनी दूरगंद साथे एक गरोवो केरवाई गए लों। पण साचू कहूं तो अहीना बरुची नाका थे। बोर भाथा थाईने आगर जत्ता आउती बेखड वती। इतले के बेखड वाडी नर्मदाने कारणे अंकलेश्वर मारी प्रिय जग्या छे। अहीं उच्चासने बैशी ने कितली ये वार शुर्याष्ट जोवानी मजा लूटी छे। उच्चासने इतले उच्चा आसन उपर वेसी ने सुर्याष्ट जोवानी मजा लेख़के अहीं मारी छे। अश्टाचरे पहुचेला शुर्या माराज एतले के सुर्या महाराज आक्षितीज जडवती जडवती एतले जड़ सभर पुषकर जड़मई नर्मदानी सपाटी पर छेक अमरा सुधी लाल कारपेट विछावी आपे छे। कारपेट अंग्रेजी सब्द छे मित्रो गुजराती थसेनु ज़ाजम। आ राज मारके तप तप करता डोडी ने एमने मणवा जईये त्यातो गायब थई जई मित्रो समज्जो लेखकने अंकलेश्वर अती प्रिय छे। लेखकना मित्रो अंकलेश्वर ने मज्जाकमा गंद केश्वर कहेता होई छे। तेम छता एनी डुरगंद साथे तेमने एक गरोबो केरवाई गयो छे। अहिना बरुची नाका थे। बोर बाथा थाईने आगर जता बेखडवती नर्मडा आवे छे। एटले लेखके तेमने अही उच्चा सने बेशीने अनेक वार शुरियाष्ट जोवानो आनंद मानियों छे। अश्टाचर परवत सुधी पहुचेलो शुरिय आ क्षितीज जाडवती। नर्मडानी सपाटी पर छेक एमन सुधी लाल कारपेट बिछावी स्वागत करतो होई एवू तेमने लागतो। तेयो आ राज मार्ग पर तप तप करता डौडी ने नर्मडाने मरवा जता। त्यां तो ए लाल कारपेट गायाप थाई जती। नर्मडानो आ रमणिय रूप खास अंकलेश्वर मा जोवा मरतू। लेखकने आ भेखडवती नर्मडाने कारणे अंकलेश्वर अती प्रिय छे। आगर कहे छेली खक के नर्मडाई मने हर हम्मेस जंक्रुत करियो छे। कोई पर रूप मा ए नदी मने तानी जाई छे। आम जम्मणी तरफ सामाप्रवा है जोके सामोप्रवा तो कहेवानों छे। भरती नी असर होई तो छेक शुदी तमे सकती रहो केशूं नदी ये वहेन बदलियों जों तो कबीरवड, नारेशवड, जबलपूर ने अमर कंटक सुदीना तमाम प्रडेशों फरीवरूं तो आम डाबी तरफ प्रवाह साथे वहूं तो समुद्रमा त्यां थी क्यानों क्यां कबीरवड साथे कबीरजी ने अनुबविये के तलाए तपश्वियों ना तपने अनुबविये नहीए त्यारे आखी नर्मदा आपने होई मित्रो जुवत खरा लेख कहे छे आपनने के कबीरवड ने जरे अनुबविये त्यारे जाने कबीरजी ने जे नाई अनुबवता होई कबीरजी आपणा कवी निवात करे छे तोवडी तपस्वियों ना तपने अनुबविये अने लिखा कहे छे के जरे नर्मदा मा स्नान करिये नहीए त्यारे तोवडी आखे आखी नर्मदा न दी आपने जो होई एवू लागे कलांतरोनी कलांतर एतले लाबा समयना अंतर पछी शुरुष्टी मा एतले के शर्जन मा आपने नही रहिए एक अंजली एतले खोबो बढ़िये तो हाथ मानू जड बुतकारना बदा द्रश्यो वर्तमाननी सन्नी दिये उगाड तू आवे भूख तरस बदू भुली जवाई मित्रो लेखब कहे छे के ज्यारे नर्मदामा स्नान करता त्यारे तिमने नर्मदा पोतानी होई तेवी आत्मियतानी तेमने अनू भुती ठती वरी कलांतरोनी शुरुष्टीमा नहता होई एवु तेमने लागतो तेवी नर्मदाना जड नी एकज अंजली भरे तो हाथ मानू जड भुतकार ना बदा द्रश्यो जाने वर्तमाननी समीप ताने त्राडर्श करता अने तेव भुख तरस बदू बुली जता आगर कहे छे लिखक के कवी राजिंद्र शुकल अहीं याद आव्यावीना न रहे मुठी चणा के दने जडनानू मिठु पाने गेगूर नी गटाम आठे प्रहर उजाने गेगूर इतले गाद गनगोर गटा इतले जुन्द प्रहर इतले पहोर त्राण कल्लाक साडा साथ गड़ी उजानी एतले मीजबानी जयाफट केवन बोजन मित्रो अहीं लेखक आपणने कहे छे के अहीं आपणने कवी राजेंद्र शुकल याद आव्यावीना न रहे काराण के कहे छे के मुठी चणा के धनी अने जन्डानों मित्थू पाणी बिजुशू जोईए गेगूर नी गटा मा आठे प्रहर उजानी इतले के जंगलमा गद गन गोर जंगलमा जुन्दमा साडा सात गडिये मिजबानी जयाफत वन बोजन तो मित्रो अहीं आपणने आपणनों पेलो भग पूरो करिये छिए फरीमरीशू भाग बेमा बाई